Chitranjan Chainpura प्रस्तुत करते हैं स्वामी विवेकानंद गाथा। जग प्रसिद्ध एक तपह पूत की गाथा गाते हैं। जग प्रसिद्ध एक तपह पूत की गाथा गाते हैं। सुनो विवेकानंद की तुमको कथा सुनाते हैं, कथा सुनाते हैं। जग प्रसिद्ध एक तपह पूत की गाथा गाते हैं। सुनो विवेकानंद की तुमको कथा सुनाते हैं। नाम नरेंद्र दत्त बचपन में रामकृष्ण के शिष्य हुए। परमहंस गुरु छोड़ इन्हें इस जग से जब अदृश्य हुए। गुरु आश्रम को किया व्यवस्थित देश भ्रमण पर निकल पड़े। जहां जरूरत पड़ी राष्ट्र को सीना ताने हुए खड़े। जान रहा जग सारा, हाँ हाँ, जान रहा जग सारा बात वही दोहराते हैं। सुनो विवेकानंद की तुमको कथा सुनाते हैं। जान रहा जग सारा बात वही दोहराते हैं। सुनो विवेकानंद की तुमको कथा सुनाते हैं। भारत की दुर्दशा देख कर संत हृदय जब व्यथित हुआ, तोड़ दिया हृदय उनका सब जो कुछ सम्मुख घटित हुआ। थी समाज में घोर विषमता ऊंच नीच की खाई थी। छुआछूत दुख दर्द गरीबी से आंखें भर आई थी। घोर गुलामी की उपजी वह व्यथा सुनाते हैं। घोर गुलामी की उपजी वह व्यथा सुनाते हैं। सुनो विवेकानंद की तुमको कथा सुनाते हैं। सुनो विवेकानंद की तुमको कथा सुनाते हैं। भारत माँ की दैन्य दशा को देख देख मन रोया था। स्वाभिमान सब खोकर मानो देश समूचा सोया था। युवा शक्ति को जागृत करके सब में जोश भरा उत्साह। हो गए वे आदर्श सभी के जिसे नहीं अपनी परवाह। धन्य धन्य वे जो सोते से हमें जगाते हैं। सुनो विवेकानंद की तुमको कथा सुनाते हैं। धन्य धन्य वे जो सोते से हमें जगाते हैं। सुनो विवेकानंद की तुमको कथा सुनाते हैं। स्वाभिमान की उठी लहर निज गौरव का अनुमान हुआ। हुआ देश आंदोलित भारत माता का गुणगान हुआ। पूरब पश्चिम उत्तर दक्षिण देश भ्रमण जब पूर्ण हुआ। भारतीयों में जोश जगा और अरिदर्प अब चूर्ण हुआ। सुनो सुनो अब विश्व विजय की गाथा गाते हैं। सुनो विवेकानंद की तुमको कथा सुनाते हैं।
सुनो सुनो अब विश्व विजय की गाथा गाते हैं। सुनो विवेकानंद की तुमको कथा सुनाते हैं। विश्व धर्म संसद में शामिल होने पहुँचा दीवाना। उतर पड़ा जब जलधि पार वह पहने के सरिया बाना। सब गुत्थी को सुलझा कर कर्तव्य मार्ग पर रहा अड़ा। हुआ प्रकट वह संन्यासी जब विश्व मंच पर मौन खड़ा। दिव्य तेज वह देख सभी के मन हर्षाते हैं। दिव्य तेज वह देख सभी के मन हर्षाते हैं। सुनो विवेकानंद की तुमको कथा सुनाते हैं। दिव्य तेज वह देख सभी के मन हर्षाते हैं। सुनो विवेकानंद की तुमको कथा सुनाते हैं। संबोधन में पहला स्वर फूटा तो ताली गूंज उठी। एक साथ सारी दुनिया में अद्भुत वह अनुगूंज उठी। बहन भाई संबोधन सुनकर दुनिया आज अचंभित थी। ओजपूर्ण अद्भुत वाणी से भरी सभा स्तंभित थी। वर्णन करते अब भी कोई पार न पाते हैं। सुनो विवेकानंद की तुमको कथा सुनाते हैं। वर्णन करते अब भी कोई पार न पाते हैं। सुनो विवेकानंद की तुमको कथा सुनाते हैं। भारतीय दर्शन का ऐसा सुंदर सुखद विवेचन था। सब में था स्फुरन भाव सुनकर जो भी जड़ चेतन था। सर्वधर्म संभाव की ऐसी सुंदर कथा सुनी न कभी। सारी दुनिया याद है करती सुनी है जैसे अभी अभी। करते सब गुणगान आज भी नहीं अघाते हैं। सुनो विवेकानंद की तुमको कथा सुनाते हैं। करते सब गुणगान आज भी नहीं अघाते हैं। सुनो विवेकानंद की तुमको कथा सुनाते हैं। जिस पर सारी दुनिया केंद्रित समझो हम वह बिंदु हैं। मस्तक ऊँचा किए गर्व से कहो कि हम सब हिंदू हैं। वसुधैव कुटुंबकम का अति सुंदर उपदेश दिया। सत्य अहिंसा विश्व शांति का चिर परिचित संदेश दिया। कृण्वंतो विश्वम आर्यम का मंत्र गुंजाते हैं। सुनो विवेकानंद की तुमको कथा सुनाते हैं। कृण्वंतो विश्वम आर्यम का मंत्र गुंजाते हैं। सुनो विवेकानंद की तुमको कथा सुनाते हैं। सात समंदर पार तैर कर समाचार जैसे आया। मस्तक ऊँचा हुआ देश का सबका हृदय हर्षाया।
सोया गौरव जाग उठा, अब राष्ट्रीयता की लहर उठी। उत्तर दक्षिण पूरब पश्चिम विजय पताका फहर उठी। आदिकाल से विश्व गुरु हम ही कहलाते हैं। सुनो विवेकानंद की तुमको कथा सुनाते हैं। आदिकाल से विश्व गुरु हम ही कहलाते हैं। सुनो विवेकानंद की तुमको कथा सुनाते हैं। देश देश में स्वामी जी का भाषण और व्याख्यान हुआ। जग भर में इस संन्यासी का आदर और सम्मान हुआ। जिस दिन उनका पावन पद इस भारत भू पर पुनः पड़ा, उस दिन उनके स्वागत में था देश समूचा उमड़ पड़ा। उनके सपनों के भारत का भ्रमण कराते हैं। सुनो विवेकानंद की तुमको कथा सुनाते हैं। उनके सपनों के भारत का भ्रमण कराते हैं। सुनो विवेकानंद की तुमको कथा सुनाते हैं। रामकृष्ण मिशन स्थापित कर अनेक फिर काम किया। राष्ट्र कार्य के हित में ही बेलूर मठ का नाम किया। जहां विवेकानंद शिला है दक्षिण का वह द्वीप अमर। अल्प आयु में किए भ्रमण वे गांव गांव और नगर नगर। उनकी हर प्रेरक वाणी नव पंथ दिखाते हैं। सुनो विवेकानंद की तुमको कथा सुनाते हैं। उनकी हर प्रेरक वाणी नव पंथ दिखाते हैं। सुनो विवेकानंद की तुमको कथा सुनाते हैं। असमय उनकी मृत्यु का जब समाचार सबने पाया, भारत भू के साथ समूचे जग में सन्नाटा छाया। भारत माता ने अपना अनमोल रत्न एक खोया था। स्वामी जी की चिर निद्रा पर विश्व समूचा रोया था। सदियों बाद भी वे चिंतन चित चैन दिलाते हैं। सुनो विवेकानंद की तुमको कथा सुनाते हैं। सदियों बाद भी वे चिंतन चित चैन दिलाते हैं। सुनो विवेकानंद की तुमको कथा सुनाते हैं। जग प्रसिद्ध एक तपह पूत की गाथा गाते हैं। सुनो विवेकानंद की तुमको कथा सुनाते हैं। सुनो विवेकानंद की तुमको कथा सुनाते हैं। स्वामी विवेकानंद जी की जय।